जय अघोर हाड़ो। मेरे जितने भी साधक साधिका भाई बहन हैं उन सबको मेरी तरफ से प्रणाम स्वीकारो। मैं तांत्रिक साईदास फिर से आप सबके सम्मुख कुछ बातें लेके प्रस्तुत किया हूँ, जो बात आप सबको जानना जरूरी है, सब साधक को। बात शुरू करने से पहले आप सबको मैं ये कहना चाहूँगा, तंत्र शास्त्र बहुत ही गहरा राज है, इसको समझने वाला इंसान बहुत ही कम है, क्योंकि इसको समझने के लिए धैर्य बहुत ज़रूरी है, विश्वास बहुत ज़रूरी है। विश्वास अपने इष्ट देवता के ऊपर जिनकी साधना आप करते हैं, और विश्वास अपने गुरु के ऊपर, और सबसे प्रथम विश्वास अपने आप के ऊपर कि आप कर सकते हो। दूसरा बात है धैर्य एक साधक के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि साधना जो है, साधना क्षेत्र में एक मंजे हुए खिलाड़ी बनने के लिए या मंजे हुए साधक या मंजे हुए व्यक्ति बनने के लिए आपको समय लगेगा, आपको धैर्य लगेगा। एक दिन में होने वाला कोई चीज़ नहीं है। हाँ, आपको अगर छोटा मोटा सिद्धि करना है जैसे भूत प्रेत चुड़ैल पिशाच, तो वो संभव होता है अमावस्या की रात्रि या कोई शुभ मुहूर्त जैसे होली दिवाली दशहरा में, ठीक। मैं उस साधना की यहाँ बात नहीं कर रहा हूँ। एक शुरुआती कक्षा से लेके जो है स्नातकोत्तर के लिए, यानी ग्रेजुएशन जो लेवल <clears throat> स्तर कहते हैं, उसकी बात कर रहा हूँ मैं। उसके ऊपर तो बहुत सारी भी और भी है, वो पीजी डॉक्टरेट वो सब करते हैं, तो उतना ऊपर तो जाने के लिए भी समय काफ़ी है। एक उदाहरण आप सबके समक्ष पहले प्रस्तुत कर देता हूँ, फिर आगे की बात करूँगा। एक मेरा शिष्य है, इनको मैंने मई पाँच को इनका मैसेज आया, आपके आशीर्वाद से मेरा जो भी समस्या था वो टल गया है, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। मई पाँच को इन्होंने ये मैसेज लिखा है। फिर मैं इकतीस को इनका मैसेज आता है कि गुरुजी, उनका पहले कॉल आया था कि कुछ सीखना है मुझे और कुछ सीखना है। मैंने उनको कहा, फिर उन्होंने गुरुजी प्रणाम लिखे। <clears throat> मैंने कहा आपने जो गुरु दीक्षा लिए थे उस मंत्रों को, मंत्र की सिद्धि हासिल किए हैं कि नहीं? मैंने उनको ये सवाल पूछा, तो उन्होंने क्या <clears throat> लिखा है कि कर लिया है। तो मेरी जवाब भी सुन लीजिए आप।
आप अपना फोटो नाम भेजिए, पुराना नहीं अभी का फोटो नाम भेजिए, नीचे अपना माता का नाम लिखिए, मैं देखकर बोलता हूँ।
मैंने उनको कहा कि आप अपना फ़ोटो नाम भेजिए और नीचे अपनी माता का नाम लिखिए, तो मैं देखकर <clears throat> बोलूँगा, अपनी शक्तियों से पता करके बोलूँगा कि आपने किस हद तक सिद्ध किए, आपने जो साधना मुझसे मांग रहे हैं क्या आप उस लायक है कि नहीं, मुझे भी जानना ज़रूरी है। क्योंकि जो साधक का पहला स्तर है, पहला पड़ाव है, पहला कक्षा जो है वो गुरु मंत्र सिद्धि, उसके बाद ही दूसरा कक्षा में वो पे, पैर रखेगा, या पहले कक्षा उत्तीर्ण ना होने से पहले ही कोई दूसरे कक्षा में जा नहीं सकता है ना, वैसे ही बात है। तो मैंने उनका परीक्षण किया, फिर मैंने उनको लिखा कि जी सिद्धि नहीं हुआ है आपसे, तो इनका क्या मैसेज रहा वो भी आप सुन लीजिएगा।
गुरुजी, मैंने गुरु मंत्र का पहले सवा लाख जप किया, फिर आपको फोटो भेजा था, आपने बोला था नहीं हुआ है पूरा करके। तो फिर आपके आदेश अनुसार मैंने इकचालीस दिनों में तीन लाख गुरु मंत्र।
तो इनकी मैसेज है, इनकी कहना ये है कि इन्होंने <clears throat> सवा लाख गुरु मंत्र का पहले जाप किया, फिर उन्होंने दूसरी बार कहने पे साधना में बैठा था पर उस साधना को पूर्ण नहीं हुआ। वो अपूर्ण साधना है। सवा लाख जप किए थे उन्होंने, लेकिन आधा अधूरा सिद्धि मिला है, पूर्णतः सिद्धि नहीं मिला। मैंने कहा नहीं हुआ है सिद्धि, मैंने लिखा है जो पढ़ रहा हूँ, नहीं हुआ है सिद्धि, आपने मंत्र तो जप किए हैं पर सही से विधि मन, सही से विधि मंत्र जप नहीं हुआ है। तो इन्होंने ये लिखे जून दो को, लेकिन माँ की कृपा मुझ पर बहुत है, मेरा हर कार्य सिद्ध होता है, मैं बहुत खुश हूँ। माँ मुझे जो मेरे साथ होने वाला है वो पहले से अनुभव हो जाता है और मैं उस परेशानी से बच जाता हूँ, आपकी भी कृपा है। तो मैंने उनको ज़्यादा बहस ना करते हुए नीचे उनको <clears throat> लिखा कि तो आगे आपकी मर्जी। फिर मैंने एक कविता के तौर पे उनको समझाने की कोशिश किया। जो समझदार लोग हैं उनको इशारा काफ़ी है, तो आप सब भी गौर से सुनिएगा इस बात को। मैंने उनको ये कहा, रास्ते के बीच में इसीलिए ना बैठना कि पेड़ की छाई मिला, कुछ कदम आगे चल के तो देख तेरे लिए पूरा महल खड़ा है, महल पड़ा है। <clears throat> ये मैंने उनको लिखा था। मेरा कहने का मतलब है इनको पूर्णतः गुरु मंत्र की सिद्धि नहीं मिला है। जो इन्होंने अस्सी प्रतिशत सिद्धि किए, यानी मंत्र तो जाप किए, मंत्रों की ऊर्जा अपने शरीर में बना, जिससे इनको कई सारे अनुभव हुआ, कई सारे चमत्कारिक अनुभव हुआ, जिससे इनको लगा कि इनको सिद्धि हासिल हो गया है, जबकि सच्चाई ये है इनको सिद्धि हासिल नहीं हुआ है। तो छोटे मोटे चमत्कार देख के ये साधना रोक दिए कि मुझे तो सिद्धि हासिल हुआ है, मैं अब छोटे मोटे चमत्कार या छोटे मोटे चीज़ों के बारे में पता कर सकता हूँ। तो मेरा आप सबसे यही कहना है, सभी साधकों से, पहले अच्छे गुरु चुनिए, और जब पहली कार्य आपका सफलतापूर्वक रहेगा कि अच्छा गुरु चुनना, तो आगे की कोई कार्य आपका है ही नहीं। वो गुरु ही करेंगे कि आपका रास्ता क्या है, कौन से दिशा में चलना है, क्या क्या करना चाहिए, वो गुरु ही <clears throat> गुरु ही उसका निर्णय करेंगे। आपको सिर्फ उस रास्ते पे चलना है, गुरु की हर वो आज्ञा का पालन करना है, तभी जाके आप एक मंजिल तक पहुंचोगे और सिद्ध साधक भी बनोगे। ऐसा नहीं बनते, आपकी मर्जी से कुछ नहीं होता है, मर्जी ऊपर वाला का चलता है। और उसके बाद जिनसे आप दीक्षा लिए लगभग उन्हीं का ही चलता है।
जिस दिन आप उसके स्थान पे पहुंच जाएंगे, जिस दिन आप गुरु के स्थान पे पहुंच जाएंगे, तब आप इस बातों को समझने लगोगे कि मैंने अपने समय में क्या-क्या गलती किया था, आज मैं जिस स्थान पे हूँ क्या <clears throat> मैं इस तरीके की गलती फिर से दोहराऊंगा कि नहीं। तो बात बहुत सारी चीज़ें हैं, यहाँ वीडियो को मैं ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहता हूँ। ये वीडियो इसीलिए आप सबके लिए बनाया था ताकि आप सबको एक छोटा सा सीख मिल सके, आप सब समझ सको कि अच्छा गुरु बनाना कितना आवश्यक है, वरना हमें ज़िंदगी में सफलता तो मिलना दूर की बात है, हमसे भटकते रहते हैं, गोल गोल घूमते रहते हैं, किसी एक जगह पे पहुंचेंगे नहीं हम। ठीक, ये भी काफ़ी टाइम पहले से ही जुड़े हुए थे, ये भी साधक है हमारे, बहुत टाइम पहले, लगभग इन्होंने पहली बार जुड़े थे हमारे साथ अक्टूबर 26 2019 को इन्होंने पहली बार जुड़े थे। पुराने साधक है हमारा। सब गुरु दीक्षा किए, फिर चुपचाप बैठ गए, आज तक तो कुछ नहीं किए। क्यों? वजह आप सबके सम्मुख मैंने बताया, छोटे मोटे चमत्कार से खुश हो गए। यानी रेगिस्तान में चल रहे थे, छोटा मोटा उनको पेड़ दिख गया, ठंडी हवा मिल गया, वहीं बैठ के सुस्ती लेने लग गए, आगे चले ही नहीं उन्होंने। आगे चल के आते तो काफ़ी बड़ा महल भी मिलता, अच्छा खासा भोजन भी मिल <clears throat> खाने को भोजन प्राप्त होता, पीने को ठंडा पानी भी मिलता, लेकिन ये आधा अधूरा सफ़र करके रुक गए वहाँ। जब आज इतने दिनों के बाद मुझे उनसे <clears throat> मुझे दूसरा साधना मांगे तो मैंने कहा पहले जो साधना दिया था क्या उसको आपने पूर्ण किए? तो उन्होंने खुद को ही अपना सिद्ध <clears throat> साबित कर दिया, यानी खुद को ही सिद्ध घोषित कर दिया, जबकि ये सच्चाई नहीं है, ये आधा अधूरा सच्चाई है, क्योंकि उनको आधा अधूरा ही सिद्धि हासिल हुआ है। पूर्णतः सिद्धि हासिल को सिद्धि हासिल ही कहते हैं, आधा अधूरा सिद्धि हासिल को सिद्धि हासिल नहीं कहते। और आधा अधूरा सिद्धि कैसे बनता है? जैसे भी आप कोई भी साधना करते हो, चाहे बगलामुखी, माता काली या कोई भुवनेश्वरी या किसी भी देवी देवता का मंत्र जप करते हो, बहुत ज़्यादा मंत्र जप करने से क्या होता है, आपके शरीर में जो ऊर्जा बनता है और उस ऊर्जा आपको छोटे मोटे चमत्कार दिखाने लगते हैं। और इस चक्कर में आप ये मत सोच लेना कि आपसे सिद्धि हासिल हो गया है। तो आप सबके मन में ये सवाल होगा कि एक सच्चे साधक का और जो सिद्ध किया गया साधक का पहचान क्या होता है। मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा बाकायदा और आप सबको बताऊंगा कि कैसे सच्चे साधक को पहचाने और खुद एक साधक अपने आप को कैसे पहचाने कि उसने सिद्धि हासिल किया कि नहीं। तो आज के लिए समय इतना था। जय घोराडू, शुभरात्रि।